Hello friends, I Dr. CS Prashant P. Patel welcomes you in my YouTube channel PMP. तो चलिए स्टूडेंट्स शुरू करते हैं part seven motivation series. This one will be the last video of this series और इसके बाद हम एक MCQ वीडियो अपलोड करेंगे फॉर the chapter motivation. तो चलिए शुरू करते हैं आखिरी क्वेश्चन को, Characteristics of Motivation. अब तो ज़्यादातर अगर आपने सारे पार्ट्स देखे आगे के छः के छः, तो आपको Motivation के कैरेक्टर समझने में कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और ये क्वेश्चन जो है वो सेवन मार्क में डिस्क्रिप्टिव एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसमें से बहुत सारे अलग-अलग MCQs भी बन सकते हैं Characteristics में से। तो let's start characteristics of motivation. As usual कोई भी क्वेश्चन शुरू करने से पहले हम देखेंगे Motivation की डेफिनेशन, और एक स्टैंडर्ड डेफिनेशन हमारे पास है according to Jusius. Motivation is the act of stimulating someone और own self to get a desired course of action. Motivation यानी क्या? जब भी आप उदास होते हो, आपका बिजनेस नहीं चल रहा है या आप कोई काम नहीं कर पा रहे हो, तो कोई आपको प्रोत्साहन देता है या आप खुद को ही अंदर से प्रोत्साहन देते हो कि नहीं मैं कर सकता हूँ, या कोई आपको आके बोलेगा नहीं ये तू कर सकता है या कर सकती है, और आप फिर वो काम में लग जाते हो और वो काम आपसे हो जाता है जो अब तक नहीं हो रहा था, मतलब आपका जो काम था वो पूरा हो जाता है। इस तरीके से आपके अंदर स्टिमुलेशन होता है, ऐसे ही आप उत्तेजित होते हो। तो ऐसी एक्टिविटी को हम कहते हैं Motivation. इसे हम कहते हैं मोटिवेट करना खुद को। Clear? Motivation is the act of stimulating, खुद को अंदर से प्रोत्साहित करना, उत्तेजित करना बाय समवन और own self to get a desired course of action. आपको आपके सपने पूरे करने हैं, आपको आपके ऑब्जेक्टिव अचीव करने हैं, उसकी वजह से आप प्रोत्साहन लेते हो और वो काम पूरा करते हो। That is what motivation is. अब क्वेश्चन के मेन पार्ट पे आते हैं, Characteristics of Motivation. अगर हम कैरेक्टर की बात करें तो बहुत सारे Characteristics है, जिसमें से पहला है इंटरनल फीलिंग। अगर हम Motivation की बात करें तो अंदर से आता है, वो आग जो है ना वो अंदर से लगती है। नो डाउट आपको कोई आए, समझो कि आप कोई, अ, बिजनेस कर रहे हो, आपका बिजनेस अच्छे से नहीं चल रहा है, आप बिजनेस बंद करने की सोच रहे हो, इतने ज़्यादा आप डीमोटिवेट हो चुके हो। अब कोई आएगा आपके साथ कुछ अच्छी बातें करेगा, आपको अंदर से उत्तेजना देगा कि नहीं यार ये हो सकता है, इतने जल्दी हार मानने की ज़रूरत नहीं है। वो आपको अंदर से फील होगा।
तो Motivation जो है ना, भले ही लोग आके करते हो, लेकिन वो जो आग है, वो जो जोश है, वो अंदर से ही आता है। अगर वो कोई कितना भी भाषण दे दे कि तू कर सकता है, कर सकता है, लेकिन जब तक वो अंदर से नहीं होता तब तक आप मोटिवेट नहीं हो। क्लियर? इंसान मोटिवेट कब होता है? जब वो अंदर से फील करे उस चीज़ को। क्लियर? तो motivation is nothing but a internal feeling. Second one is source of motivation. अब Motivation आपको दो जगह से मिल सकता है। जैसे मैंने कहा ना, आपका बिजनेस डूबने वाला है, ऐसा आपको लग रहा है, क्लियर? बिजनेस में बहुत समय से लॉस चल रहा है, अब आप बिजनेस बंद करने का सोच रहे हो। अब ऐसे टाइम पे आपको मोटिवेट करने के लिए दो सोर्स है, या तो कोई भी बाहर का, मतलब कोई फ्रेंड, रिलेटिव, पेरेंट्स, कोई भी आ सकता है, आपके टीचर्स, कोई भी, या आपके कोई भी एक्सपर्ट, मतलब आप जिसके ऊपर ट्रस्ट करते हो, आपको सजेशंस देते हो जो लोग, वैसे कोई भी, किसी को भी, कोई भी आपको मोटिवेट कर सकता है। वरना कोई सेलिब्रिटी का आप मोटिवेशनल वीडियो सुन के आप मोटिवेट हो जाते हो, मतलब कोई भी सेकेंड पर्सन आपको मोटिवेट कर सकता है। और अगर आपको सेकेंड पर्सन की ज़रूरत नहीं है तो दूसरा सोर्स है, आप अंदर से खुद को मोटिवेट करो, नहीं मैं ये कर सकता हूँ, नहीं मैं ये कर सकता हूँ। कुछ लोग कैसे होते हैं, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहते, वो अंदर से ठान लेते हैं कि नहीं मैं करके दिखाऊंगा। तो ये भी तो Motivation है। तो Motivation के अगर सोर्स की बात करें तो वो दो तरीके के होते हैं, इंटरनल सोर्स और एक्सटर्नल सोर्स। इंटरनल सोर्स मतलब खुद को ही अंदर अंदर से मोटिवेट करना, और एक्सटर्नल सोर्स मतलब कोई आपको आके या किसी का बात सुन के सामने सामने या टीवी पे या वीडियो पे कहीं सुन के आप उसकी बातों में आके जोश में आ जाते हो और काम पे लग जाते हो, तो वो एक्सटर्नल सोर्स हुआ। तो if we talk about the sources of motivation, we have two sources of motivation, internal and external. The third character is it is change person, it's change person to person. जो Motivation है ना वो अलग-अलग तरीके से लोग देते हैं। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल, यही एग्जाम्पल को कंटिन्यू करते हैं। आप एकदम उदास हो, आपका बिजनेस डूबे जा रहा है, डूबे जा रहा है। अब कोई आया, समझो कि आपका फ्रेंड आया, तो आपके फ्रेंड का मोटिवेट करने का तरीका अलग होगा। वो थोड़ी, अ, आगे पीछे की बातें करेगा, थोड़ा ख़राब भी बोलेगा, मजाक में बोलेगा, ताकि आपका मन जो है वो दूसरी जगह डाइवर्ट हो और आप फिर से मोटिवेट हो जाओ। पर वो कर तो रहा, वो मोटिवेट ही कर रहा है आपको, आपका फ्रेंड है इतना अच्छा। सेम वे आप वही टेंशन लेके घर पे जाओगे तो आपके पेरेंट्स आपके साथ बैठ के अलग तरीके से आपको मोटिवेट करेंगे। वो बोलेंगे कि ऐसा होता रहता है बेटा, अब तो आपकी शुरुआत है, हमने तो बहुत सब कुछ देखा हुआ है। तो ये भी तो एक मोटिवेट करने का तरीका है।
सेम में आपको अपने टीचर्स के पास जाओगे तो वो अलग तरीके से मोटिवेट करेंगे। आप अपने भाई बहन को पूछोगे उनका तरीका अलग होगा। आप अपने कोई एक्सपर्ट को पूछोगे उसके तरीके समझाने के अलग होंगे, वो प्रैक्टिकल लैंग्वेज में आपको समझाएगा, मार्केट लैंग्वेज में। तो ये चीज़ें हैं। तो पर्सन टू पर्सन वो चेंज होता है। सेम सिचुएशन लेकिन मोटिवेट करने के तरीके लोगों के अलग-अलग है। फिर आप जैसे भी जिससे भी मोटिवेट हो जाओ आपके लिए वो अच्छा है। Different tool for different situation. Yes, अब समझो आपके बिजनेस का टेंशन आपको है, बरोबर? क्यों टेंशन है? क्योंकि बिजनेस डूबे जा रहा है। आपके यहाँ पे पचास एम्प्लॉय काम कर रहे हैं। अब आपका बिजनेस डूब रहा है, क्यों डूब रहा है? क्योंकि वो लोग भी ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। उनका टारगेट देते हो तो टारगेट पूरा नहीं करते वो लोग। इससे बिजनेस को और लॉस हो जाता है। पहले से ही खराब सिचुएशन में थे, उनकी हरकत हो गई ऐसे और लॉस में जा रहे हैं। अभी आपके बहुत सारे टेंशन है। अब पचास लोगों को आपको ठीक करना है, प्लस बिजनेस में जो मार्केट कंडीशन है, आप भी खुद अंदर से टूट चुके हो, तो आपको खुद को भी मोटिवेट करना है और दूसरों को भी मोटिवेट करना है, एम्प्लॉयज़ को कि भाई काम करो। अब सबके लिए अलग-अलग तरीके हैं। कि भाई कोई एम्प्लॉय एकदम ही कामचोर है तो उसको आप डरा धमका के मोटिवेट करोगे कि तेरी सैलरी काट दूंगा, तू काम नहीं करेगा तो तुझे जॉब पे से निकाल दूंगा, तेरा ट्रांसफ़र कर दूंगा, तो वो काम करना शुरू कर देगा। क्योंकि ये फाइनल स्टेज वार्निंग होती है, ये ऐसी वार्निंग जो होती है, नेगेटिव टूल ऑफ Motivation. पचास के पचास तो ऐसे नहीं होगे, कुछ थोड़े तो अच्छे होगे, तो उनको आप दूसरे तरीके से मनाओगे, नोटिस देके, या तो फिर उनको बोनस नहीं देके, अलाउंसेस नहीं देने का, परक्विजिट नहीं देने का। ये अलाउंस परक्विजिट ये सब मैंने पार्ट वन में बहुत अच्छे से डिटेल में समझाया था कि क्या होता है। तो ये भी एक तरीका है। आप भी तो खुद डी, डीमोटिवेटेड हो, तो अंदर से आपको भी खुद को मोटिवेट करना पड़ेगा, लेकिन पॉजिटिव टूल के हेल्प से। तो देखिए, अलग-अलग टूल, अलग-अलग पर्सन, किसी के लिए नेगेटिव टूल, किसी के लिए पॉजिटिव टूल। तो Motivation के जो टूल होते हैं वो बहुत सारे हैं। हमने इतनी सारी थियरीज पढ़ी जिसमें सभी टूल्स ही पढ़े, कैसे कैसे क्या क्या कर सकते हैं अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के लिए। तो if you talk about the tool, we have different types of tools, number of multiple types of tools we have and which can be used for different situations. Moving further, और भी बहुत सारे कैरेक्टर है। Employees morale goes high due to motivation. जब आप अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करते हो क्लियर? तो उनके जो अंदर एक बार वो मोटिवेट हो जाते हैं तो उनके सिद्धांत जो है, उनकी वफादारी जो है, वो कंपनी के प्रति और भी बढ़ जाती है जब वो मोटिवेट होते हैं तब। क्योंकि मोटिवेट हो गए, क्यों मोटिवेट हो गए? क्योंकि आपने उनका काम कर दिया होगा। क्लियर? समझो कि आप किसी कंपनी के बॉस हो, आपके यहाँ पे दो तीन कर एम्प्लॉयज़ है जो काम नहीं कर रहे, तो आपने जाके पूछा क्या प्रॉब्लम है, उन्होंने आपकी, उन्होंने अपनी प्रॉब्लम बताई, आपने उनकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी, तो हो गया ना वो मोटिवेट, उनका काम हो गया। तो अब उनको कंपनी अच्छी लगने लगेगी, वो कंपनी के लिए वफादार हो जाएंगे क्योंकि उनकी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई, वो मोटिवेट हो गए। तो Motivation अगर सक्सेसफुल हो जाता है तो वो अपने एम्प्लॉयज़ को वफादार भी कर देता है, उनके मोरल्स, उनके जो सिद्धांत है वो सही हो जाते हैं कंपनी के लिए। Play significant role in human behaviour. Yes, कहीं ना कहीं ह्यूमन बिहेवियर के लिए बहुत ज़रूरी भी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि लाइफ में देखो हर किसी को Motivation की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि कभी ना कभी हम लाइफ में डाउन तो हो ही जाते हैं। कोई दिन अच्छा नहीं होता, कोई महीना अच्छा नहीं होता, कोई पूरा साल अच्छा नहीं होता, तो ऐसे समय पे हमें Motivation की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर? तो लाइफ में छोटे से छोटे बच्चे के या बड़े से बड़े बुजुर्ग के, सभी के लाइफ में Motivation की तो ज़रूरत होती ही है और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है। तो Motivation हमारी कॉमन लाइफ का ही एक हिस्सा है। बाय अदर्स और सेल्फ Motivation, ये आगे का पॉइंट सेम आ गया कि भाई आप खुद को भी मोटिवेट कर सकते हो या कोई आके आपको मोटिवेट कर सकता है। वो दो तरीके से हो सकता है, internal motivation and external motivation. Some needs are always unsatisfied. आप मोटिवेट तो करना चाहते हो लेकिन कभी-कभी मोटिवेट कर नहीं पाते। क्यों? क्योंकि वो है, आ-, आपने अगर हर्ज़बर्ग की थियरी देखी होगी पार्ट सिक्स के अंदर, तो उसमें एक चीज़ आपको सु-, पता चली होगी कि भाई, सॉरी हर्ज़बर्ग नहीं, Maslow's theory part five, part five में आपने मास्लोस थियरी पढ़ी होगी, तो उसमें एक क्रिटिसिज्म था कि some needs are always unsatisfied. तब क्या करोगे? तो Motivation काम नहीं आता। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने कहा ना, कुछ लोग फैमिली के लिए बहुत ही इमोशनल होते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल कि मैं मेरी फैमिली के लिए बहुत इमोशनल हूँ, ऐसा हम अज्यूम कर लेते हैं, बराबर, कि मैं मेरी फैमिली के लिए सब कुछ करता हूँ जो भी कर रहा हूँ। अब मेरी कंपनी मुझे मोटिवेट करने के लिए, उनको पता है कि मेरे लिए फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मुझे, मुझे मोटिवेट करने के लोग क्या करते हैं, मेरी फैमिली को फैसिलिटीज़ देते हैं, उनका इंश्योरेंस, मेडिक्लेम, मेरे बच्चों की पढ़ाई का खर्चा, उनको ट्रैवलिंग करने का एक्सपेंस, प्लस साल में एक बार पूरे इंडिया में घुमाते हैं कहीं पे भी, पूरा खर्चा कंपनी देती है। इतना करोगे तो मैं तो मोटिवेट हो जाऊंगा, क्योंकि मैं तो फैमिली मैन हूँ, मुझे मेरी फैमिली के साथ अच्छा हो रहा है तो बहुत अच्छा लगेगा। फिर भी मैं मोटिवेट नहीं हो रहा हूँ, क्यों?
मुझे ऐसा लगता है इंडिया में ही घुमाया, फॉरेन घुमा लेता, इंडिया तो मैं भी घुमा लेता उनको, घुमाना है तो फॉरेन घुमा, बस बच्चों की फीस ही भर रहा है, पूरा खर्चा उठाना, दूसरे भी तो खर्चे हैं बच्चों के, तो मज़ा आवे कुछ। सिर्फ मेडिक्लेम ही निकाला पेरेंट्स का, और भी फैसिलिटीज़ दे, घर में फर्नीचर करवा अच्छा जो उनको कंफर्ट दे। ये ऐसा है, उसको कितना भी दे दो उसको कमी पड़ेगा, क्योंकि वो उतना इमोशनल है फैमिली के लिए। तो फिर ऐसा पर्सन मोटिवेट कैसे होगा? Not possible. Clear? तो कुछ लोग होते हैं ना जो इतने ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं कंपनी से कि वो भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। तो क्या कंपनी तेरी है, तेरे लिए सब कुछ करे, जो भी कमाए सब कुछ तुझे ही देते रहे? फिर नहीं करना है मोटिवेट, तू जा निकल यहाँ से। सिंपल सी बात है। कुछ हद तक कंपनी कर सकती है, फिर आप तो राजाशाही की तरह मांगते रहोगे तो नॉट पॉसिबल। तो कभी-कभी किसी एम्प्लॉय की नीड्स कभी पूरी होती नहीं है और ऐसे टाइम पे Motivation की ज़रूरत भी पड़ती नहीं है, उसको निकाल दो। And last character is employee become frustrated when needs are not satisfied. एक चीज़ है, अगर कोई एम्प्लॉय डीमोटिवेट हो चुका है, आप उसको मोटिवेट करना चाहते हो, आप कर भी रहे हो अपनी तरफ से सारी कोशिश, लेकिन वो कोशिशें कामयाबी नहीं हो रही है, वो उस प्रॉब्लम में से बाहर ही नहीं आ पा रहा है। अब, अब वो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। पहले से ही था, आप भी फेल हो गए उस चीज़ में, तो वो और फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। अब इसको एक एग्जाम्पल के साथ समझते तो और क्लियर होगा। फॉर एन एग्जाम्पल, किसी, अ, आपके यहाँ पे कोई एजेड पर्सन है, बराबर? एजेड पर्सन को, अ, जिम्मेदारी बहुत है, बराबर? उनके फैमिली में, अ, बहुत सारे लोग हैं जिन उनके ऊपर पूरी फैमिली डिपेंड करती है। ऐसा एक एग्जाम्पल लेते हैं। उनकी एज फिफ्टी ईयर्स है, उन्होंने सालों के तीस तीस साल, तीस चालीस साल उन्होंने कंपनी के साथ काम किया। अब वो बहुत ही कम साल बचे उनके जॉब के, अब वो रिटायर होने वाले हैं। मतलब उन्होंने अपनी पूरी लाइफ कंपनी को दी है, ऐसा अज्यूम करते हैं। अब अचानक उनको पैसों की ज़रूरत पड़ रही है, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे लोन लिए होंगे जो अभी तक चुकता नहीं कर पाए। वो उन्होंने घर के लिए लोन लिया होगा, अलग-अलग फैसिलिटीज़ के लिए लोन ली होगी, अब वो रीपे नहीं कर पा रहे। बहुत सालों से वो बैंक को रीपे कर रहे हैं, लेकिन लोन का अमाउंट बहुत बड़ा है। तो कंपनी ने ऐसा सोचा, चलो भाई थोड़ी मदद कर देते हैं, उनका थोड़ा लोन कंपनी की तरफ से रीपे हो गया, तो उनको अच्छा लगा। वो जैसे ही मोटिवेट करने वाले थे, घर में और एक खर्चा आके खड़ा हो गया कि भाई उनके लड़की की शादी है। अब कंपनी ने और थोड़ा ट्राई किया, चलो एक प्रॉब्लम सॉल्व हुई, तो और एक प्रॉब्लम खड़ी हो गई। अब उनकी प्रॉ-, उनकी लाइफ में पंद्रह से बीस प्रॉब्लम चल रही है। अब कंपनी हर जगह तो नहीं पहुंच पाएगी। अब कंपनी भी बोलेगी अब छोड़ो, रहने दो, एक हद तक कंपनी आ सकती है, फिर उससे ज़्यादा कैसे? अब कंपनी ने हार मान ली, अब उन्होंने तो पहले ही हार मान ली थी, बराबर, तो कंपनी थी कि उनकी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम सॉल्व कर दी, लेकिन प्रॉब्लम खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। अब नहीं हो रहा है तो कंपनी ने भी हार मान ली। अब वो पहले से फ्रस्ट्रेट थे और फ्रस्ट्रेट हो जाएँगे। हम करने गए मोटिवेट, लेकिन उसको और ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करके आ गए हम, तो ऐसा भी हो सकता है। क्लियर? तो Motivation कभी-कभी फ्रस्ट्रेशन में भी कन्वर्ट हो जाता है जब वो फेल हो जाए तब। तो Motivation करना अच्छा लगता है, लेकिन योग्य तरीके से करना आना चाहिए, वरना उसको फ्रस्ट्रेशन में कन्वर्ट होने में टाइम लगता नहीं है। तो these all were the characteristics of motivation. बेटा सेवन मार्क में अगर डिस्क्रिप्टिव आता है आपको क्वेश्चन, तो आप उसका आंसर कैसे लिखोगे? एज यूजुअल सबसे पहले आंसर की शुरुआत ज्यूजियस की डेफिनेशन के साथ कि Motivation यानी क्या, फिर बॉक्स बना दीजिए, बॉक्स का हेडिंग डाल दीजिए Characteristics of Motivation, उसके अंदर सारे पॉइंट लिख दीजिए कि इतने कैरेक्टर है। फिर एक पेज हो गया आपका, क्योंकि सा-, आठ पॉइंट है, आठ या नौ पॉइंट है, तो आराम से आपका एक पेज हो जाएगा। फिर उसके बाद हर एक पॉइंट के बारे में तीन तीन चार चार या पाँच पाँच लाइन लिख दीजिए, आराम से आपका आंसर तीन साढ़े तीन पेज जितना हो जाएगा। And that will be too good for seven marks question. और MCQ लेके ते, अ, सॉरी, MCQ के लिए तो एक नेक्स्ट पार्ट आएगा Motivation के MCQs, क्योंकि यहाँ पे हमारा Motivation का सीरीज कंप्लीट होता है। तो अगर आपको बेटा वीडियो अच्छा लगा हो, सीरीज अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ हो सके उतना ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आप भी हमें थोड़ा मोटिवेट कर दीजिए। Thank you so much.